नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर WIN चैनल में। आज हम बात करने जा रहे हैं सर्दियों के मौसम के लिए छुट्टियां बिताने के लिए परफेक्ट प्लेसेस के बारे में। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं हिमाचल और उत्तराखंड के हिल स्टेशंस के बारे में। सर्दियों के मौसम में पहाड़ों पर घूमने का अपना अलग ही मज़ा होता है। ऐसे में आज हम आपको हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की कुछ ऐसी जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां आपको सर्दियों के मौसम में ज़रूर जाना चाहिए। सर्दियों के मौसम में इन जगहों की खूबसूरती अपने अलग ही लेवल पर होती है। जो लोग पहाड़ों पर नहीं रहते, उनके लिए सर्दियों के मौसम में पहाड़ों पर जाना किसी सपने से कम नहीं होता है। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही बहुत से लोगों की पहली पसंद पहाड़ पर जाना होता है। नवंबर का मौसम शुरू हो चुका है और इसके साथ ही पॉल्यूशन के हल्की हल्की ठंड ने दस्तक भी दे दी है। तो अगर आप भी इस पॉल्यूशन भरी हवा से कहीं दूर छुट्टियां बिताने जाना चाहते हैं तो हम आपको बता रहे हैं ऐसे हिल स्टेशंस जहां पर आपको ठंड के साथ एक नेचुरल ब्यूटी और यहाँ का कल्चरल चार्म भी देखने को मिलेगा। इसी में पहली जगह आती है कुफरी। कुफरी शिमला ज़िले का एक रिसोर्ट शहर है। अगर आप शिमला की भीड़ भाड़ से अलग रहना चाहते हैं तो कुफरी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। हनीमून कपल्स के बीच में कुफरी बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ आपको बेहतरीन ठंड के साथ चारों तरफ हरियाली देखने को मिलेगी। दूसरे नंबर पर आता है manali. सर्दी की छुट्टियां और बर्फ़बारी का मज़ा लेने के लिए आप manali जा सकते हैं। यहाँ करने के लिए बहुत कुछ है। हिडिंबा देवी मंदिर, manali सेंचुरी और मॉल रोड पर एंजॉय करने का एक अपना ही मज़ा है। यहाँ जाएं तो बर्फ़ से ढके रोहतांग पास को देखना ना भूलें। बर्फीली ढलान, खूबसूरत चट्टान और साफ नीले आकाश का लुत्फ़ उठाना है तो manali जाने के लिए बैकपैक कर लीजिए। दिल्ली एनसीआर वालों के लिए ये जगह किसी जन्नत से कम नहीं है। अगला नंबर आता है मसूरी का। मसूरी को पहाड़ियों की रानी भी कहा जाता है। मसूरी में घूमने फिरने के लिए बहुत सी जगह हैं। आप यहाँ केम्प्टी फॉल्स, कंपनी गार्डन और मॉल रोड जा सकते हैं। इसके साथ ही कैंपल बैक रोड, लेक मिस्ट और मौसी फॉल्स को देखना ना भूलें। सर्दियों के दौरान ये किसी स्वर्ग से कम सुंदर नहीं दिखते हैं। अगला नंबर आता है पंगोट का। पंगोट उत्तराखंड में है। अगर आप नैनीताल जाने की बजाय इस बार सर्दियों में पंगोट जाना चाहते हैं तो ज़रूर जाएं। ये जगह नैनीताल से सिर्फ 45 मिनट की दूरी पर है। यहाँ आपको नैनीताल से ज़्यादा शांति देखने को मिलेगी। यह जगह अपनी नेचुरल ब्यूटी के साथ पक्षियों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। इसी तरीके के और भी रोचक और मनोरंजन जानकारी पाने के लिए स्टडी फॉर WIN चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो पसंद आया हो और ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। नमस्कार।